Hello everyone, welcome back to my channel let's find out our own way. आज हम करने वाले हैं एक क्वेश्चन जो कि हमारा इंटीग्रेशन का है। तो हमें इस वाले पार्ट को सोल्व करके देन जो हमारे पास टर्म आएगी उसका कंपैरिजन करके ये बताना है कि हमारा जो ये ए एंड बी की वैल्यू यहाँ पे क्या होगी, ठीक है। और हमें बताना है लास्ट में कि हमारे उन ए और बी का अगर मैं टपल लूँ तो वो हमारे कौन से ऑप्शन से मैच होता है, ठीक है। तो देखो अब इसको करने के लिए देखिए क्या करते हैं हम, हमें इस इंटीग्रल को सोल्व करना होगा। इंटीग्रल क्या है हमारा? इंटीग्रल है हमारा integration of sine x by sine of x minus a. अब देखो इसका एंगल एक्स और इसका एंगल एक्स माइनस ए, तो भाई कुछ ना कुछ तो जुगाड़ करना पड़ेगा क्योंकि ऐसे तो सोल्व होगा नहीं है। तो मैंने क्या किया, जो हमारा न्यूमरेटर पार्ट में साइन एक्स है ना, उसमें एक्स की जगह पे एक्स माइनस ए और प्लस ए कर दिया और फिर यहाँ से लगा दिया छोटा सा ब्रैकेट, ठीक है। और बाय में हमारे पास क्या बचा हुआ है, बाय में sine of x minus a. अब देखो साइन ए प्लस बी, अरे ये तो आइडेंटिटी बन गई हमारे पास साइन ए प्लस बी की, जो क्या होती है sine A cos B plus cos A sine B. तो देखो उसको हम यूज करके लिख सकते हैं integration of sine A sine x minus a into cos of a, ठीक है, प्लस का निशान, प्लस में फिर क्या आएगा cos of x minus a into sine of a, ठीक है। और बाय में हमारे पास x माइनस ए के साथ हमारा ये साइन प्रेजेंट है। अब हमें क्या करना है, इसको और सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने इन पार्ट्स को अलग कर लिया। कैसे, देखिए integration of sine of x minus a into cos of a, उसके बाय में मैंने ये लिखा, क्या लिखा, sine of x minus a. देखो ये तो हमारी फर्स्ट टर्म थी, अब बीच में क्या है हमारा प्लस है, फिर उसका भी इंटीग्रेशन अलग से कर देते हैं हम। That means this is equals to x minus a cos of x minus a into sine of a over sine of x minus a, ठीक है। अब देखिए, अब हमारे पास आप देख रहे होंगे कि जो हमारा फर्स्ट पार्ट है यहाँ से हमारे पास sine x minus a and this sine x minus a are same, so we will cancel it, ठीक है। तो क्या बचा, integration of cos of a, but हमारे पास ए और बी तो कांस्टेंट है, तो this cos of a is taken as outside to the integral because it's a constant part, ठीक है। तो देखो इन सब के साथ है डी एक्स, क्योंकि भाई देखो डी एक्स चलता आ रहा था, यहाँ पे सब के साथ डी एक्स लगना है और यहाँ पे भी डी एक्स आएगा और यहाँ पे भी डी एक्स आएगा, ठीक है। अब देखो फिर क्या बच गया हमारे पास, integration of d x plus cos theta by sine theta that is Cot of x minus a into sine of a. देखो साइन ऑफ ए भी कांस्टेंट है, हम इसको नेक्स्ट टर्म में बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या आया हमारे पास, कोस ऑफ ए तो सेम और integration of d x that is x plus यहाँ से साइन ए हमारा कांस्टेंट टर्म है तो साइन ए को मैंने बाहर ले लिया, then integration of cot of cot of x minus a into d x, ठीक है। अब देखिए अब आपका रिजल्ट आने वाला है। रिजल्ट आने का मतलब वो एग्जाम वाला रिजल्ट नहीं, इस क्वेश्चन को सोल्व करने के बाद हमारा आंसर आने वाला है, वो रिजल्ट जिसको हम मैच करने वाले हैं हमारे ऑप्शंस के साथ, ठीक है। This is equals to x into cos of a. मैंने सिर्फ इस एक्स को आगे लिखा है, मीन्स इस टर्म को अरेंज किया है, ठीक है, प्लस साइन ऑफ ए। और हमें पता है integration of cot theta that is log of theta, log of sine of theta. Theta क्या है हमारे पास यहाँ पे, x minus a into d x है, ठीक है। अब देखो हमारे पास जो ये क्वेश्चन था, अब उस क्वेश्चन में हमारे पास जो ये वाला पार्ट है ना, ये, ये आया है हमारा इसको सोल्व करने से, और ये हमारा क्वेश्चन के अंदर किसके इक्वल गिवन था, इसके इक्वल। तो अब हमें इसको भी साथ लिखना है। तो देखो मैं लिख देती हूँ इसको, ये है a x plus b log of sine of x minus a plus c, integration के नाम का सी भी आ गया। तो देखिए मैंने इसको थोड़ा सा लिख लिया है ताकि हम इजीली इसको कंपेयर कर सकें, ठीक है। तो देखिए अब कंपेयर करने के लिए हम देखते हैं कि हमारे पास यहाँ पे देखो इस टर्म में x है, इस टर्म में भी है, तो x के अलावा जो बची हुई टर्म है वो है हमारा a, a। तो a की वैल्यू क्या आ गई हमारी, कोस ऑफ ए, ठीक है। अब देखो अब हमें फाइंड करने b की वैल्यू, यहाँ से c constant, c same, this part will be same, ये भी तो सेम हो गया पार्ट हमारा। अब क्या बच गया हमारा, हमारा बच गया ये b, जो कि हमारा कंपैरिजन करने पर साइन ए आया है, है ना। तो देखो अब हमें निकालना था ऑप्शंस के अंदर, क्या चेक करेंगे हम, टपल चेक करेंगे। टपल का मतलब होता है पेयर, हम दो दो टर्म्स के पेयर को लिख रहे हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पे ए की वैल्यू लिख दी हमने, cos of A into sine of A. अब आने वाली है फाइनल लाइन कि कैसे हम अपने आंसर को चेक करते हैं और टिक लगा देते हैं। देखो भाई क्या है हमारा, कोस ए और साइन ए। चलो चेक करते हैं। कोस ए, कोस ए कह दो या कोस अल्फा कह दो, क्योंकि वो क्वेश्चन में ना ऐसे ए गिवन था तो मैंने ए ले दिया। तो यहाँ पे आप कोस ए भी कह सकते हैं, जो हमारे यहाँ पे एंगल बने हुए हैं ए है, ठीक है, अब आप देखिए कि हम किस तरह मैच करते हैं। हमारा ऑप्शन आया था कोस ए और साइन ए, ये तो साइन ए और माइनस कोस ए, माइनस वाला तो आया ही नहीं भाई, क्यों ही देखना इसकी तरफ। नेगेटिव बिल्कुल भी ना, ना ना ना, नेगेटिव तो था ही नहीं। क्या साइन आगे था? नहीं था भाई, कोस था आगे। तो हमारा ये सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। तो I hope आपको ये सॉल्यूशन समझ में आया होगा। आज हमने ये इंटीग्रल इक्वेशन का क्वेश्चन किया है, इंटीग्रेशन का सोल्व किया है। तो ये भी हमारा एक पी वाई क्यू ही है जो हमारे टीचिंग एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन हैं और मेरी बनाई हुई वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होंगी अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, like teaching exams, teaching exam में मैं मेनली बात करूँ डी एस एस बी की हुई, के वी एस हुआ, अदर राजस्थान वाली टीचिंग हुई, ये सब में ये कॉमन टॉपिक होते हैं मैथ्स के, तो आपको ये वहाँ भी हेल्प करेंगे। सो, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें।